Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे RESPIRATORY STIMULANTS के बारे में। तो हम अलग-अलग मेडिकेशंस के बारे में स्टडी कर रहे हैं कि जो अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं RESPIRATORY SYSTEM के ऊपर, मतलब कि pharmacology of drug acting on RESPIRATORY SYSTEM. और उसके अंदर हमारा आज का जो टॉपिक है वो है RESPIRATORY स्टिमुलेंट। मतलब कि ये ऐसे क्लास के मेडिकेशंस हम कह सकते हैं कि जो हमारे RESPIRATORY SYSTEM को स्टिम्युलेट करने का काम करती है। तो हम उसके फार्माकोलॉजी के अंदर सीखेंगे उनके सबसे पहले बेसिक USES के बारे में, फिर उनके वर्किंग एंड MECHANISM के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, और उसके एग्जाम्पल्स भी हम देखेंगे कि कौन से मेडिकेशंस RESPIRATORY STIMULANTS के तौर पे काम करती है। तो यहाँ पे आप टाइटल स्लाइड के अंदर देख सकते हैं कि कैफीन साइट्रेट का जो इंजेक्शन है, डोप्राम करके एक इंजेक्शन है, डॉक्साप्राम है, और कैपनिया का ये जो इंजेक्शन आप देख सकते हैं कि जिसके अंदर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट के तौर पे होता है कैफीन। तो ये सभी मेडिकेशंस को हम RESPIRATORY स्टिमुलेंट कहते हैं। तो जानते हैं डिटेल में इनके बारे में expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन की जो गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए RESPIRATORY STIMULANTS के बारे में। तो यहाँ पे जो मेन आपका जो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना है RESPIRATORY STIMULANTS के बारे में, तो ये पॉइंट को समझिए कि RESPIRATORY STIMULANTS are the medications और the drugs और a chemical agent which is use to stimulate the respiratory system और रिस्टोर द नॉर्मल रेस्पिरेशन। तो यहाँ पे आप स्लाइड, अ, साइड में देख रहे हैं कि ये हमारा लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक है और ये वाला अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक, और ये दोनों मिलाकर हमारे RESPIRATORY SYSTEM को तैयार करते हैं कि जिससे हम रेस्पिरेशन वगैरह करते हैं, ब्रीथिंग करते हैं, और हमारी बॉडी को जो नीड होती है ऑक्सीजन की, वो हम फुलफिल करवाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में से बाहर निकलता है। तो RESPIRATORY SYSTEM को फिर से स्टिमुलेट करने के लिए कि अगर कोई डिसीज़ के कारण, कोई ऐसे कॉम्प्लिकेशंस के कारण समझो कि आपकी RESPIRATORY SYSTEM का फंक्शन जो है वो चेंज हुआ है, मतलब कि RESPIRATORY SYSTEM का डिप्रेशन हुआ है, RESPIRATORY SYSTEM अच्छे से काम नहीं कर रही, तो उस वक्त उसको स्टिमुलेट करने के लिए, फिर से उसको फंक्शन को नॉर्मल करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए हम ये मेडिकेशंस को यूज़ करते हैं। When the lungs are unable to eliminate sufficient amount of carbon dioxide and unable to fix sufficient amount of oxygen molecules are collectively known as a respiratory stimulant. मतलब कि आपके लंग्स जो है वो अच्छे से कार्बन डाइऑक्साइड को आपकी बॉडी में से बाहर नहीं निकाल पाते और जो ऑक्सीजन है उसको अच्छे से कलेक्ट नहीं कर पाते, मतलब कि जो ऑक्सीजन और CO2 का जो एक्सचेंज होता है हमारे लंग्स के अंदर, तो ये प्रोसेस करवाने में आपकी RESPIRATORY SYSTEM जो है वो फेल होती है। तो उस वक्त उसको फिर से रिस्टोर करने के लिए, उसके फंक्शन को फिर से रिस्टोर करने के लिए और साथों साथ हमारी RESPIRATORY SYSTEM को स्टिमुलेट करने के लिए। तो स्टिमुलेट पर से आपको एक सिंपल एग्जांपल याद आता होता है कि जैसे कि हमें, हम नींद में से उठते हैं तो जो हमारी बॉडी जो है वो काफ़ी डिप्रेशन टाइप की होती है, मतलब कि उस वक्त हमारी बॉडी के अंदर ताजगी नहीं होती, तो उस वक्त ताजगी लाने के लिए आप टी या कॉफ़ी वगैरह लेते हैं। तो टी और कॉफ़ी हमारे के, हमारे लिए सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करवाने का काम करते हैं, जिससे हमारी बॉडी के अंदर फिर से ताजगी आ जाती है और फिर से हम उठने के बाद समझो कि टी और कॉफ़ी लेने के बाद जो हमारी बॉडी के अंदर जो ताजगी आती है, बॉडी स्टिमुलेट हो जाता है, तो उसके कारण रूटीन काम जो है वो हम अच्छे से करते हैं। तो सेम लाइक that जब आपकी RESPIRATORY SYSTEM भी ऐसे ही होती है कि मतलब कि उसका फंक्शन अल्टर हो जाते हैं, अच्छे से अपना काम नहीं करती, तो उस वक्त उसको स्टिमुलेट करने के लिए हम RESPIRATORY STIMULANTS को यूज़ करते हैं। तो following are the respiratory stimulants use to treat condition of respiratory depression. कि जब आपकी RESPIRATORY SYSTEM डिप्रेस हो जाती है तो उस वक्त स्टिमुलेट करना काफ़ी ज़रूरी रहता है। तो उस वक्त हम ऐसे मेडिकेशंस को यूज़ करते हैं जैसे कि कैपनिया इंजेक्शन है, कैप्सिट है, कैफीन है, डोपराम है एंड डॉक्साप्राम। तो कैपनिया इंजेक्शन की जिसके अंदर मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट हम देखें तो वो रहता है कैफीन। उसी तरह से ये कैफीन साइट्रेट का जो इंजेक्शन देख सकते हैं कि जिसको कैप्सिट भी कहा जाता है। कैफीन और साइट्रेट मतलब कि कैफीन साइट्रेट जो है उसको कैप्सिट भी कहा जाता है। तो उसके भी अंदर भी मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट के तौर पे है ये कैफीन। तो कैप्सिट है, Capnia injection and caffeine citrate, ये तीनों के अंदर मेन जो कोई एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट हम कहें तो वो है कैफीन की जो रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट के तौर पे काम करेगा। उसी तरह से ये जो है डोपराम एंड डॉक्साप्राम, तो डोपराम इंजेक्शन के अंदर भी मेन इंग्रेडिएंट हम देखें तो वो है डॉक्साप्राम, और यहाँ पे डॉक्साप्राम हाइड्रोक्लोराइड के फॉर्म में है कि जो इंट्रावेनस इंजेक्शन के तरीके से पेशेंट को दिया जाता है। तो ये हम मेन मेडिकेशंस का है कि उसके अंदर मेन दो ही ऐसा मेडिकेशन है कि एक है डॉक्साप्राम और दूसरा है कैफीन, और बाकी उसके सब मार्केटेड फॉर्मुलेशन है कि कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि सिप्ला की जो प्रोडक्ट है that is Capnia injection. उसी तरह से डोपराम इंजेक्शन भी उसका ब्रांड नेम है और ये है डॉक्साप्राम। फिर कैप्सिट वो भी उसका ब्रांड नेम है और उसके अंदर इंग्रेडिएंट रहता है कैफीन साइट्रेट। तो हम जानते हैं उसके बारे में डिटेल में, तो डॉक्साप्राम किस तरह से रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट्स के तौर पे काम करता है। तो उसकी हम MECHANISM ऑफ एक्शन देखें, उसके मोड ऑफ एक्शन, तो वो क्या करता है, produce respiratory stimulant in medulla. Medulla की जब हमने नर्वस सिस्टम के बारे में सीखा था तो जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर हमने ब्रेन के बारे में डिटेल स्टडी की थी, तो हमने जाना था कि जो रेस्पिरेटरी रिलेटेड जो अलग अलग सेंटर्स होते हैं वो हमारे ब्रेन के मेड्यूला के अंदर होते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि produce the respiratory stimulation in medulla which propagates stimulation to other part of the brain and spinal cord. मतलब कि डॉक्साप्राम क्या करता है, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिम्युलेट करता है और उसके कारण सेंट्रल नर्वस सिस्टम का ऐसा पार्ट कि जो है मेड्यूला, और मेड्यूला के अंदर अलग अलग रेस्पिरेशन के रिलेटेड सेंटर्स मौजूद है। तो जिसके कारण क्या होगा कि जब ये मेड्यूला के अंदर रहे ये रेस्पिरेटरी सेंटर सब स्टिम्युलेट हो जाते हैं तो उसके कारण आपकी पूरी RESPIRATORY SYSTEM आगे जाके प्रॉपर स्टिम्युलेट होती है और ये मेडिकेशन अपनी एक्शन देती है एज अ RESPIRATORY स्टिमुलेंट।
Through the peripheral carotid chemoreceptors. तो ये पॉइंट आप खास याद रखिए कि कौन से रिसेप्टर्स के थ्रू डॉक्साप्राम अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन के तौर पे सेंट्रल नर्वस सिस्टम के मेडुला को स्टिम्युलेट करती है, तो बाय कैरोटिड केमोरिसेप्टर्स। उसकी हम फार्माकोकाइनेटिक देखें तो उसकी ऑनसेट ऑफ एक्शन 20 से लेकर 40 सेकंड्स के अंदर स्टार्ट हो जाती है। मतलब कि कोई पर्सन को ये इंजेक्शन देते हैं हम तो विद इन 20 टू 40 सेकंड्स के अंदर उसको अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन जो है वो मिल जाती है। ड्यूरेशन हम देखें तो 5 से लेकर 12 मिनट की जो सिंगल इंट्रावेनस इंजेक्शन हम कह सकते हैं। पीक प्लाज्मा आप उसका देखो तो वो होता है 1 टू 2 मिनट एंड उसकी हाफ लाइफ आप चेक करो तो 3.4 आवर और रेंज के अंदर हम देखें तो 2.4 से लेकर 4.1 आवर जितनी उसकी हाफ लाइफ की टी वन हाफ जो हम कहते हैं उसकी half life that is a 3.4 hour और अप्रोक्सीमेटली रेंजेस के अंदर 2.4 से 4.1 आवर। तो ये स्लाइड के अंदर आपको मेन जो फोकस करना है जो चीज़ के ऊपर, तो वो है उसकी MECHANISM ऑफ एक्शन कि किस तरह से ये डॉक्साप्राम अपना काम करती है। तो उसका एक ही टारगेट है main, that is our respiratory centre, कि हमारे ब्रेन के अंदर मेन रेस्पिरेशन के लिए जो सेंटर आते हैं तो उनको रेस्पिरेटरी सेंटर कहा जाता है। और ये सेंटर जब प्रॉपर एक्टिवेट होते हैं, स्टिमुलेट होते हैं, तो अपनी फंक्शन, अपने जो फंक्शन होते हैं वो अच्छे से करते हैं। सो मेडिसिन्स के थ्रू ये सेंटर्स को फिर से एक्टिवेट करवाना, फिर से उनको स्टिमुलेट करवाना काफ़ी ज़रूरी है और उसका काम करेगा ये डॉक्साप्राम। तो जो भी पर्सन का सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिप्रेसेंट के अंदर है, अच्छे से वो अपना काम नहीं कर रहा, तो उस वक्त ये डॉक्साप्राम का जो इंजेक्शन को दिया जाता है और उसका हम मोड देखें तो इंट्रावेनस एडमिनिस्टर्ड किया जाता है and not for use in newborns. तो ये खास ध्यान रखिए, न्यूबॉर्न्स के अंदर ये डॉक्साप्राम यूज़ नहीं होता। तो ये खास ध्यान रखना है कि जो न्यूबॉर्न्स बेबी के अंदर भी कई बार ये प्रॉब्लम्स होते हैं रेस्पिरेटरी रिलेटेड, तो उस वक्त आप न्यूबॉर्न्स बेबी के अंदर डॉक्साप्राम जो है वो यूज़ नहीं कर सकते, वो कॉन्ट्राइंडिकेशंस के अंदर रहेगा फॉर the newborn babies. तो उसके लिए जो दूसरा ऑप्शन है हमारे पास that is a caffeine. तो कैफीन भी रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट के तौर पे काम करता है और कैफीन हम जानते हैं कि वो है मिथाइल ज़ैंथिन डेरिवेटिव।
तो मिथाइल ज़ैंथिन डेरिवेटिव के तौर पे ये कैफीन अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देगा और it promote the cyclic AMP. AMP आप जानते हैं कि adenosine monophosphate accumulation by inhibiting phosphodiesterase increase medullary respiratory center sensitivity to carbon dioxide. तो जो मेड्यूलरी रेस्पिरेटरी सेंटर है उनकी सेंसिटिविटी को इंक्रीज करता है टू कार्बन डाइऑक्साइड, और उसके कारण क्या होगा, आपकी RESPIRATORY SYSTEM जो है, RESPIRATORY SYSTEM फिर से स्टिमुलेट होती है and it may prevent the apnoea by acting as an adenosine receptor antagonist. कि कई बार आपका जो ब्रेन है एज वेल एज आपकी जो RESPIRATORY SYSTEM है वो अच्छे से काम ना करे तो उस वक्त उसको स्टिमुलेट करवाना काफ़ी ज़रूरी रहता है। कि जो हम जानते हैं कि caffeine as a C N S stimulant के तौर पे भी काम करता है, तो उसकी यही इफ़ेक्ट हम RESPIRATORY SYSTEM को स्टिमुलेट करवाने के लिए भी यूटिलाइज करेंगे। तो the C N S stimulant action of this drug also contribute to improve the respiratory function. तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जैसे कैफीन अपना काम करता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेंट के तौर पे, तो उसके यही एक्शन का हम बेनिफिट ले सकते हैं RESPIRATORY SYSTEM को भी फिर से स्टिमुलेट करने के लिए, because RESPIRATORY SYSTEM को कंट्रोल करने वाले जो सेंटर है वो हमारे ब्रेन के अंदर है, और उसमें भी जो मेडुला का जो पोर्शन है, ब्रेन स्टेम का जो पोर्शन होता है, और उसमें भी ये जो हम कहते हैं कि मेडुला ऑब्लोंगाटा और मेडुलरी रेस्पिरेटरी सेंटर, तो वहाँ से हमारे रेस्पिरेशन रिलेटेड जो अलग-अलग फंक्शन है वो वहाँ से कंट्रोल होते हैं। तो जब आपके central nervous system proper stimulate हो जाएगी तो ये भी सेंटर्स ऑटोमेटिकली स्टिमुलेट होंगे और अच्छे से अपना काम करेंगे। तो उसकी फार्माकोकाइनेटिक हम समझे तो उसकी हाफ लाइफ है 72 से लेकर 96 आवर जितनी। पीक प्लाज्मा आप देखें तो 30 से लेकर 120 मिनट जितना है। प्लाज्मा कॉन्सेंट्रेशन आप उसकी देखें तो 1.5 से लेकर 1.8 माइक्रोग्राम पर मिलीलीटर जितना है। प्रोटीन बाउंडिंग आप देखें तो 17 से लेकर 36 जितना है। वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन 0.6 से लेकर 0.9 लीटर पर किलोग्राम। मेटाबॉलिज्म उसका होता है हिपेटिक मतलब कि लीवर के थ्रू होता है एंड एक्सक्रिएशन होगा यूरिन में से।
तो कैफीन साइट्रेट की जिसका आप यहाँ पे वायल देख सकते हैं कि for intravenous use only and for single use only, discard the unused portion. मतलब कि ये वायल को आप वन टाइम यूज़ ही कर सकते हैं, सिंगल यूज़ ही है और उसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट है कैफीन साइट्रेट और 60 एम जी पर 3 M L, that means 20 milligram जितना कंटेंट प्रेजेंट होता है पर एम एल, 20 मिलीग्राम पर मिलीलीटर। तो ये है मेन उसका कंटेंट कैफीन का इन दिस वायल। तो how respiratory stimulant work, respiratory stimulant किस तरह से अपना काम करते हैं। तो it include the class of those drug which is use to stimulate the central nervous system. तो अभी हमने जो दो एग्जाम्पल देखे कि डॉक्साप्राम का हमने एग्जाम्पल देखा और दूसरा एग्जाम्पल देखा हमने कैफीन का। तो कैफीन एंड डॉक्साप्राम दोनों ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जो आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करते हैं, जैसे कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम के दो मेन पार्ट, एक है आपका ब्रेन और दूसरा है ये स्पाइनल कॉर्ड। तो यहाँ पे आप डायग्राम में ये देख सकते हैं कि जो ब्रेन है और ये स्पाइनल कॉर्ड, और स्पाइनल कॉर्ड का ये रीजन कि सर्विकल स्पाइनल नर्व्स होते हैं, थोरासिक होते हैं, सैक्रल, लंबर। तो ये है पूरा हमारा स्पाइनल कॉर्ड और उसमें से निकलने वाली ये सब पेरिफेरल न्यूरॉन्स वो बनाती है हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो यहाँ पे जो लंग्स का पोर्शन है और ये यहाँ तक जो हमारी RESPIRATORY SYSTEM है तो उसको कंट्रोल करने के जो सेंटर है वो हमारे ब्रेन के ब्रेन स्टेम के अंदर है और ब्रेन स्टेम का भी जो मेड्यूला का जो पोर्शन है वहाँ पे मेन रेस्पिरेटरी सेंटर्स है। तो जब आप आपकी सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करते हैं तो साथों साथ आपके ब्रेन के ऐसे सेंटर की जो रेस्पिरेशन को कंट्रोल करते हैं वो भी काफ़ी एक्टिवेट हो जाएंगे, स्टिमुलेट हो जाएंगे। So central nervous system of the body, hence it is known as a CNS stimulator. It is also stimulate the chemoreceptor and vasomotor center, regulate the blood vessel diameter of the body. तो रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट हमारे RESPIRATORY SYSTEM को तो स्टिमुलेट करते ही है, साथों साथ वो हमारे जो कीमो रिसेप्टर्स होते हैं, हमारे कीमो रिसेप्टर्स और वासोमोटर सेंटर कि जो हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं उसके डायमीटर को रेगुलेट करते हैं। मतलब कि कुछ कोई टाइम पे हमारे ब्लड वेसल्स का डायमीटर इंक्रीज होता है कि जिसको हम कहते हैं उसका डायलेशन, और उसका जब ये डायमीटर कम होता है, नैरो होता है, तो हम कहते हैं कि उसका कंस्ट्रिक्शन होना। तो जो कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन की जो प्रोसेस होती है same like that blood vessels का भी कंस्ट्रिक्शन और उसका डायलेशन का प्रोसेस ये कंट्रोल करते हैं। तो उसी तरह से वो RESPIRATORY SYSTEM को भी कंट्रोल करेंगे। तो as the drug act as a irritating agent, यहाँ पे क्या होगा, हमारी जो मेडिकेशन है रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट वो एक इरिटेटिंग एजेंट के तौर पे काम करेगी। As the drug act as a irritating agent, therefore it irritate the epithelial layer of the air passes such as bronchi, trachea and lungs, which leads to respiratory stimulation. तो ये मेडिकेशंस यूजुअली क्या करती है, तो वो इरिटेटिंग एजेंट के तौर पे काम करेगा और इरिटेटिंग एजेंट हमारे जो ये RESPIRATORY SYSTEM या फिर उसके जो अलग-अलग पार्ट है उनका जो लेयर होता है एपिथेलियल लेयर की जो एपिथेलियम सेल का बना हुआ होता है, कि because ये सब एक टाइप की टिश्यू ही है, तो ये टिश्यू बनने में जो एपिथेलियम सेल होते हैं उनका जो लेयर होता है उसको इरिटेट करेंगे, जिसके कारण क्या होगा कि जैसे जैसे एयर पास होती जाएगी हमारे ब्रोंकाई में से, ट्रैकिया में से और लंग्स में से, तो वो रेस्पिरेटरी स्टिमुलेशन का काम करवाएगी। और जैसे जैसे मेडिकेशन एयर के पासेस के साथों साथ अपना एब्जॉर्प्शन करवाते हैं, अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं ये लंग्स के रीजन के अंदर, तो वो स्टिमुलेट होते हैं और अपना काम फिर से रिस्टोर करके अच्छे से अपना फंक्शन स्टार्ट कर देते हैं। तो उनका बेसिक यूज़ हम जाने कि कौन से ऐसे मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर हम ये रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट्स को यूज़ करेंगे। तो use in the treatment of following respiratory condition. तो सबसे पहले ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर आपकी RESPIRATORY SYSTEM जो है वो डिप्रेशन में चली जाती है, मतलब कि वो अपना काम अच्छे से नहीं कर पाती। कि जैसे कोई पर्सन डिप्रेशन में होता है और किस तरह से अपना काम अच्छे से नहीं कर पाता, अपनी रूटीन लाइफ को अच्छे से जी नहीं पाता, उसी तरह से हमारी बॉडी का ये RESPIRATORY SYSTEM जब डिप्रेशन में जाता है तो वो अपना काम अच्छे से नहीं करता और उसके कारण क्या होता है, ब्रीथिंग काफ़ी शॉर्ट हो जाते हैं कि जिसको हम कहते हैं शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, फिर स्लो एंड शैलो ब्रीथिंग, आपकी ब्रीथिंग काफ़ी स्लो हो जाती है।
ब्रेथ शॉर्ट हो जाते हैं और ब्रीथिंग भी काफ़ी स्लो हो जाती है आपकी। और फिर क्या होता है कि आपकी ऐसी बॉडी की कंडीशन की जिसको हम कह सकते हैं कि एपनिया जैसा होना, तो treatment of apnoea that means a disorder in which breathing repeatedly stop and start. कई बार ब्रीथिंग आपके स्टॉप होते हैं, कई बार ब्रीथिंग फिर से स्टार्ट होते हैं। तो ये जो लंग्स के अंदर कंटिन्यूसली प्रॉपर ऑक्सीजन पहुंचना भी ज़रूरी है और उसके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो भी हमारी बॉडी में से बाहर निकलना ज़रूरी है और ऑक्सीजन एंड सी ओ टू का जो एक्सचेंज का जो प्रोसेस होता है वो कंटिन्यूसली प्रॉपर होने के लिए ज़रूरी है कि आप के जो ब्रीथिंग अच्छे से होते रहे। बट जब आपकी RESPIRATORY STIMULANTS खुद डिप्रेशन में चली जाती है तो वो अच्छे से ब्रीथिंग करवाने में नाकाम हो जाती है। तो जब ये RESPIRATORY STIMULANTS अपना काम अच्छे से नहीं कर पाती, ब्रीथिंग शॉर्टनेस हो जाते हैं, स्लो हो जाते हैं, तो उस वक्त ये मेडिकेशंस जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो ये है उनका बेसिक यूज़। अच्छे से फिर से समझ लीजिए एक बार, क्योंकि यहाँ पे ध्यान रखना ज़रूरी है कि RESPIRATORY STIMULANTS को कहाँ पे यूज़ किया जाता है, कैसे मेडिकल कंडीशन में यूज़ की जाती है। Because ये सिर्फ ऐसे इमरजेंसी कंडीशंस के अंदर ही दिए जाते हैं कि जहाँ पे रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हुआ है, रेस्पिरेशन काफ़ी स्लो हो गया, मतलब कि ब्रीथिंग काफ़ी स्लो हो गया है, और जो एपनिया की जो कंडीशन होती है, मतलब कि आपके जो ब्रीथिंग है वो कई बार स्टॉप हो जाते हैं और फिर से स्टार्ट होते हैं, मतलब कि स्टार्ट स्टॉप स्टार्ट स्टॉप ऐसी कंडीशन जब होती है रेस्पिरेशन की और ब्रीथिंग की, तो उस वक्त ये RESPIRATORY STIMULANTS दिए जाते हैं फिर से आपके RESPIRATORY SYSTEM को स्टिमुलेट करने के लिए। तो in apnoea of premature maturity, मतलब कि, अ, प्री मैच्योर जब बर्थ होता है किसी भी बेबी का, कि समझो कि हम नॉर्मल कंसीडर करते हैं कि 36 से लेकर 40 वीक की प्रेगनेंसी के बाद जो है वो चाइल्ड बर्थ जो है वो हो जाता है, बट उससे पहले समझो कि काफ़ी जल्दी हो जाता है, तो इसको हम कहते हैं प्री मैच्योर बेबी। तो प्री मैच्योर बेबीज़ के अंदर कई बार ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि वो प्रॉपर कई बार ब्रीथिंग नहीं कर पाते। तो in a premature baby a part of the brain that control the breathing is not mature enough for non stop breathing.
तो यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि जब प्रॉपर हमारा ब्रेन मैच्योर हो जाता है तो वो हमारे नॉन स्टॉप ब्रीथिंग करवाता है। बट प्री मैच्योर बेबीज़ के अंदर प्रॉब्लम ये है कि अभी तक उनका जो ब्रेन है वो उतना डेवलप नहीं हुआ, उतना अभी तक मैच्योर नहीं हुआ, बिकॉज उनका प्री मैच्योर उनका बर्थ हो चुका है, समय से पहले काफ़ी उनका जन्म हो चुका है, जिसके कारण अभी उनका ब्रेन इतना डेवलप नहीं हुआ है कि जो नॉन स्टॉप ब्रीथिंग करवा पाए, कर सके। और ये कंडीशन को हम कहते हैं एपनिया ऑफ प्री मैच्योरिटी, कि मैच्योर होने से पहले ही जब किसी चाइल्ड का बर्थ हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में उसका ब्रेन अच्छे से ये नॉन स्टॉप ब्रीथिंग को कंट्रोल नहीं कर पाता, and this is called a apnoea और breathing trouble of prematurity. So Capnea injection is prescribed in such cases of apnea of prematurity. तो जब एपनिया होता है इस टाइप के प्री मैच्योर बेबीज़ के अंदर, तो उस वक्त हमने देखा कि डॉक्साप्राम तो उसको नहीं दिए जाते, इसे वो सिर्फ एडल्ट के लिए ही है। तो ऐसे कंडीशन के अंदर ये कैफीन का जो प्रोडक्ट है कि जिसको हम कहते हैं कैपनिया इंजेक्शन, तो ऐस, ये, ऐसे इंजेक्शन ये प्री मैच्योर बेबी को जो है वो दिए जाते हैं कि जिससे फिर से उसका जो RESPIRATORY SISTEM जो है वो स्टिमुलेट रहे और जब तक वो प्रॉपर मैच्योर ना हो तब तक अपना जो ब्रीथिंग है वो नॉन स्टॉप करवा सके। तो ये था RESPIRATORY STIMULANTS का बेसिक यूज़। उनके साइड इफ़ेक्ट भी जानना ज़रूरी है। तो उनका फर्स्ट हम जो कोई साइड इफ़ेक्ट देखें तो डेट इज़ डेलीरियम, मतलब कि एक्यूट कंफ्यूजनल स्टेट, कि कन्फ्यूज़न या फिर डिजीनेस जैसा पर्सन के अंदर रहना। तो इस तरह से ये कि पर्सन कंफ्यूज भी है, डिजीनेस जैसी कंडीशन है, तो जिसको हम कहते हैं डेलीरियम। तो लॉन्ग टर्म जब यूज़ किए जाते हैं ये रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट, तो ये एक कॉम्प्लिकेशन या फिर साइड इफेक्ट डेवलप होती है। फिर इंसोमनिया, मतलब कि डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग। तो इसका आंसर आपके पास ही है, बिकॉज आप जानते हैं कि ये मेडिकेशन आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिम्युलेट करते हैं। तो जब हमारी सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिम्युलेट होती है तब आपको नींद नहीं आती, मतलब कि इंसोमनिया की कंडीशन, कि डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग, कि रात को भी आपको नींद नहीं आएगी जल्दी से। तो ऐसे कंडीशन प्रोड्यूस होंगी कि जब ये RESPIRATORY स्टिमुलेंट आप यूज़ करते हैं, बिकॉज RESPIRATORY SISTEM स्टिम्युलेट करने के साथ साथ वो सी एन एस को भी स्टिम्युलेट कर ही देते हैं। तो ऐसे कंडीशन में आपको इंसोमनिया होना जो है वो एक स्वाभाविक है।
फिर बात करें तीसरी साइड इफेक्ट उसकी, that is frequent urge to urinate. क्या आपको फ्रीक्वेंट यूरिनेशन के लिए जाना पड़े ऐसा आपको फील होता है, डिहाइड्रेशन जैसा फील होता है, फीवर की कंडीशन की यहाँ पे देखो कि टेम्परेचर 37 से ऊपर जो है वो मेज़र दिखा रहा है 38 डिग्री जितना है, तो फीवर का कंडीशन पेशेंट को फील करता है, फ्लशिंग के कंडीशंस वगैरह। उसके बाद दूसरे कॉमन SIDE EFFECTS देखें तो स्वेटिंग है, मतलब कि पसीना हो सकता है आपको, headache, dizziness, cough, chest pain, nausea and vomiting, ये सब उसके कॉमन साइड इफेक्ट आप देख सकते हैं कि जब कोई पर्सन ये RESPIRATORY STIMULANTS को यूज़ करता है। उनके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के बारे में जाने तो ये काफ़ी ज़रूरी है कि RESPIRATORY STIMULANTS को कौन से कंडीशंस के अंदर हम यूज़ ना करें। तो सबसे पहले तो if person is alcohol addictive, अगर कोई पर्सन अल्कोहल एडिक्टिव है तो उसको ये RESPIRATORY STIMULANTS कभी ना दे। दूसरी condition unsafe to use during the pregnancy, कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ नहीं करना है। Caution during the breast feeding. उसके बाद चौथी कंडीशन की person having a increase heart and breathing rate की, जिनके हार्ट रेट और ब्रीथिंग रेट इंक्रीज होते हैं उनको भी ये ना दे, because और ज़्यादा स्टिमुलेशंस के कारण प्रॉब्लम हो सकता है पेशेंट को। एनजाइटी रिलेटेड पर्सन से कि ऐसा पर्सन की जिनको एनजाइटी, चिंता संबंधित बीमारी है, चिंता संबंधित विकार है कि जो ऑलरेडी डिप्रेशन के अंदर है, टेंशन के अंदर है और उसके कारण वो एनजाइटी रिलेटेड उसके प्रॉब्लम है, तो उसको भी ये मेडिकेशंस ना दे। फिर if person having a ringing in the ears, कि जो रिंगिंग इन द ईयर्स जैसे कंडीशन है पर्सन को, तो भी हम उसको यूज़ ना करें। और if person have a irregular heart beat, तो ऐसे जो हम कंडीशन यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सभी कंडीशंस के अंदर ये मेडिकेशंस को प्रिस्क्राइब ना करें। Do not prescribe in following medical condition. तो ये थे RESPIRATORY SYSTEM, RESPIRATORY STIMULANTS के कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो हमने यहाँ पे डिटेल में सीखा ये लेक्चर के अंदर RESPIRATORY STIMULANTS के बारे में। तो PHARMAROCKS के जो लेक्चर नोट्स है वो ज़रूर से आप एक्सेस करिए कि subject wise note, PDF and PPTs of lecture, rapid revision notes affordable price में आपको मिल जाएंगे एंड वो रहेंगे यूजफुल फॉर और एग्जाम। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS। Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture on app PHARMAROCKS। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन की जो गूगल प्ले स्टोर पे है, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे, तो ज़रूर से चेक करिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स और डाउनलोड करिए app PHARMAROCKS the way of success. Good luck and all the best.